आपका स्वागत है बिहारी नियूज में अब तक विधायक सेग्मेंट में आज हम बात करेंगे सुपॉल विधानसभा छेत्र के बारे में सुपॉल विधानसभा छेत्र के मौजूदा विधायक विजेंद प्रसाद यादव है 2015 में हुए चुनाव में जदियो के टिकेट से विजेंद प्रसाद यादव चुनावी मैदान में आए और 82,295 वोट से जीत दर्ज की मही किशुर कुमार भी इस चुनावी मैदान में कॉंग्रिस के टिकेट से उतरे थे लेकिन वे तकरीबन आधी वोटों से हार गये किशुर कुमार ने इस चुनाव में 44,898 वोट हासिल किये थे अब इनके वोट के अंतर पर एक नजर डाले तो 37,357 वोट से हार गये थे वर्तमान में बिहार सरकार के उर्जा मंद्री पद पर कारिरत हैं ये वर्ष 1990 से ही इस विधानसवाज हेतर पर कबजा जमाए हुए हैं 25 वर्षों से इन्होंने विधायक पद हासिल किया है वही इनके राजनेतिक सफर की बात की जाए तो वे जेपी अंदोलन से सक्रिये पुल-पुलिया का भी निर्मान हुआ है लोगों का जुराफ बढ़ा है सरक के मामले में जो विकास हुआ है उसे जंदा सराहनिय मानती है सुपौल जिले के पाच विधानसवा सीटों पर यह विधानसवा सीट बेहत एहम है सदर प्रखंट और मरोना प्रखंट इस विधा पूरी तरह से बहतरी नहीं है कई समस्याओं से यहां की जंता को जूजना पड़ रहा है सिक्षा के चेत्र की तरफ अगर हम रुक करें तो उच्छ सिक्षा तकनीकी सिक्षा और महिलाओं की सिक्षा को लेकर स्थिती दैनी है महीं कोसी नदी की बात की जाए तो यहां का एक एहम मुद्दा है लोगों को कोसी से होने वाली परिशानियों से जूचना पड़ता है पलायन, कटाव, स्थाई क्यास एजनसी ऐसे मुद्दे हैं जिसे नजर अंदास नहीं किया जा सकता है आज के अब तक विधाइक सेग्मेन में बस इतना ही हमाशा करते हैं आपको हमारे यह वीडियो पसंद आये हो आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताए धन्यवाद